नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, जनसुराज के संरक्षक Prashant Kishor इन दिनों Bihar की राजनीति में पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं और इसके साथ-साथ उनकी पत्नी यानी कि डॉक्टर जानवी दास की भी जो चर्चे हैं वो तेज हो गए हैं। जी हाँ, दरअसल पिछले दिनों महिला संवाद कार्यक्रम के दौरान Prashant Kishor ने उस दौरान मौजूद तमाम महिलाओं के सामने अपनी पत्नी को इंट्रोड्यूस करवाया था। उन्होंने साफ तौर पर उस दौरान कहा था कि उनकी पत्नी ही है जिनकी वजह से वे करीब दो सालों से पदयात्रा बेफिक्र होकर के कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी ने अपने परिवार यानी कि उनके पूरे परिवार का जिम्मा उठा लिया है और सभी काम बहुत ही बेहतर तरीके से कर रही हैं और यही वजह है कि दो सालों से वे पदयात्रा बेफिक्र होकर के यानी कि घर परिवार की चिंता छोड़ करके वे पदयात्रा कर रहे हैं। तो ऐसे में बता दें कि जब यह इंट्रोडक्शन Prashant Kishor ने अपनी पत्नी को लेकर के दिया तो उसके बाद चर्चे तेज हो गए थे कि क्या अब उनकी पत्नी भी चुनावी मैदान में उतरने वाली है। जी आपको बता दें कि इसी सवाल को Prashant Kishor से पूछा गया था मीडिया कर्मियों के द्वारा। तो इस सवाल को सुनते ही Prashant Kishor का क्या रिएक्शन था और उन्होंने क्या कुछ प्रतिक्रिया दी है, आप खुद सुन लीजिए।
स्वराज का समीकरण Bihar की जनता के साथ का समीकरण है। मैंने पहले ही कहा है, ये दलों का गठबंधन नहीं है। एक करोड़ लोग Bihar के, वो लोग जो Bihar में राजनीतिक विकल्प के अभाव में, जो राजनीतिक बंधुआ मजदूरी रही है पिछले तीस पैंतीस साल में, जहां लोग लालू जी के डर से भाजपा को और भाजपा के डर से लालू जी को वोट देते रहे हैं, वो लोग मिलकर एक नया गठबंधन बना रहे हैं जिसका नाम है जनसुराज। ये जनता जनता का गठबंधन है, एक करोड़ लोगों का गठबंधन है और हमारी भूमिका उस उन लोगों की मदद करने की है ताकि वो लोग साथ में आएँ, बेहतर तरीके से संगठित हों और मजबूती से चुनाव लड़ें ताकि वो अपने और अपने बच्चों के लिए Bihar में एक नई व्यवस्था बना सकें।
आगामी चुनाव में आप अपने पत्नी को भी उतारना चाह रहे हैं।
किसको?
पत्नी को।
मेरी पत्नी का क्या लेना देना, मेरे घर परिवार का कोई आदमी ना पॉलिटिक्स में है ना आगे कभी आएगा। मैंने अभी एक सभा में जहां मेरी पत्नी का परिचय कराया, वो सिर्फ महिलाओं को ये बताने के लिए किया कि जैसे हमारी पत्नी कहीं घर का काम उठा रही है तो मैं आके ये काम कर पा रहा हूँ, ऐसे ही Bihar की हर महिला, वो भले राजनीतिक तौर पर सक्रिय न हो, लेकिन उनके घर के पुरुष इसलिए सक्रिय हो पा रहे हैं क्योंकि महिलाएं वो बोझ उठा रही हैं, घर का काम काज जिम्मेवारी अपने सर पर ली है, तभी तो पुरुष राजनीति कर पा रहे हैं। मैं उस बात को बताने के लिए परिचय करा रहा हूँ। पत्नी ना मेरी Bihar की है और पत्नी नहीं, मेरे परिवार का ना आगे एक पीढ़ी ना, ना पीछे एक पीढ़ी ना आगे एक पीढ़ी, ना कोई राजनीति में है ना कभी होगा।
तीसरा विकल्प होगा जन।
एक ही विकल्प होगा।
चलिए हो गया।
तो आपने prashant kishor का वो बयान सुना जिसमें उन्होंने पत्रकारों के सवाल का सीधे तौर पर ना ही जवाब दे दिया है। जी हाँ, पत्नी के राजनीति में एंट्री मारने या फिर चुनाव लड़ने को लेकर के prashant kishor ने कह दिया है कि उनकी पत्नी तो क्या पूरे परिवार में से कोई भी राजनीति में आने वाला नहीं है, यानी कि उनकी पत्नी जानवी दास चुनावी मैदान में नहीं उतरने वाली है। तो जिस तरह से पिछले दिनों से उनकी पत्नी यानी कि prashant kishor की पत्नी जानवी दास को लेकर के अटकलें लगाई जा रही थी, उस पर prashant kishor ने आखिरकार विराम लगा दिया है। इसके अलावा बता दें कि प-, जनसुराज को लेकर के भी prashant kishor ने अपना बयान दिया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो भी लोग लालू जी के डर से बीजेपी को वोट देते हैं और बीजेपी के डर से लालू जी को वोट देते हैं, तो वैसे लोग ही मिल करके एक दल, नया दल बना रहे हैं जनसुराज। तो साफ तौर पर देखा जा सकता है कि prashant kishor पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं और 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी में पुरजोर तरीके से लगे हुए हैं। हालांकि उन्हें जनता का कितना क्या समर्थन मिलता है यह तो देखने ही वाली बात होगी। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।